सो हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। तो जैसा कि दोस्तों DELED 4th semester का एग्ज़ाम चल रहा है और आज आप लोगों का जो लास्ट पेपर हुआ है जो है शांति शिक्षा एवं सतत विकास, इस पेपर के Solution को मैं आप लोगों को कराने वाला हूँ। इससे पहले दोस्तों जो आप लोगों के पेपर हुए हैं, चाहे वो हिंदी का हो, इंग्लिश का हो, मैथ का हो, सामाजिक अध्ययन का हो, साइंस का हो, सभी पेपर का मैंने दोस्तों आप लोगों को कंप्लीट Solution कराया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसे आप लोग देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज आप लोगों के प्रश्न को लेकर के। क्या आपका प्रश्न पूछा गया था दोस्तों कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। तो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा 10 दिसंबर। अगला आपका प्रश्न पूछा गया था कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई, तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 24 अक्टूबर 1945 को। तो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा तीसरा, 24 अक्टूबर 1945 को। अगला है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3, प्रतिगमन का अर्थ है। देखिए प्रतिगमन रिग्रेशन मतलब पीछे जाना, तो नि-, नियत व्यवहार को अपनाना या पूर्व व्यवहार को अपनाना। तो देखिए रिग्रेशन मतलब पीछे पूर्व के भाव को, तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? दूसरा हो जाएगा, पूर्व व्यवहार को अपनाना। पीछे जाना मतलब पहले वाले व्यवहार को अपनाना। ठीक है, तो समझ में आप लोगों को आ गया होगा। अगला दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला, अगला प्रश्न आप लोगों का पूछा गया था कि भावात्मकता एकता समिति 1961 के अध्यक्ष थे, तो कौन था दोस्तों? भावात्मकता एकता समिति के अध्यक्ष तो डॉक्टर संपूर्णानंद थे। कौन दोस्तों? डॉक्टर संपूर्णानंद। अगला, समस्त शिक्षा शांति के लिए ही है, ये किसने कहा था दोस्तों? तो ये मारिया मॉन्टेसरी ने कहा था। किसने कहा था दोस्तों? मारिया मॉन्टेसरी ने। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब इन पांच में से आपके कितने ठीक हुए हैं आप सभी कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न पूछा गया था कि तनाव की एक परिभाषा लिखिए। तो आप लिख सकते थे दोस्तों कि तनाव एक द्वंद्व है। तनाव क्या है? एक तरीके का द्वंद्व है। तनाव एक द्वंद्व है जो मन एवं भावनाओं में गहरी दरार पैदा करता है। तो तनाव क्या है? एक द्वंद्व है जो हमारे मन और भावनाओं में गहरी क्या करता है? द-, दरार पैदा करता है। इस तरीके से आप लिख सकते थे। अगला प्रश्न था आपका, व्यक्तित्व की एक परिभाषा लिखिए। किसके बारे में? व्यक्तित्व के बारे में।
तो आप लिख सकते थे दोस्तों कि व्यक्तित्व उन स्थायी विशेषताओं और व्यवहार को संदर्भित करता है जिसमें किसी व्यक्ति के जीवन में अद्वितीय समायोजन शामिल होता है। तो आप लिख सकते थे क्या कि व्यक्ति उन स्थायी विशेषताओं और व्यवहार को संदर्भित करता है जिसमें किसी व्यक्ति के जीवन में अद्वितीय समायोजन शामिल होता है। अगला दोस्तों, पुरुषार्थ चतुष्ट का क्या अर्थ है? तो दोस्तों पुरुषार्थ चतुष्ट में क्या बताया था? धर्म, अर्थ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, यही है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ठीक है। अगला दोस्तों प्रश्न था, साइबर बुलिंग का क्या अर्थ है? क्या दोस्तों साइबर बुलिंग, तो बोल सकते हैं दोस्तों साइबर बुलिंग मतलब होता है ऑनलाइन, आप क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन किसी व्यक्ति या समूह को या किसी व्यक्ति को आप क्या कर रहे हैं, बार बार जानबूझ करके उसको क्या कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, चोट पहुंचा रहे हैं, ठीक है। ऑनलाइन के माध्यम से, जैसे ईमेल हो गया, चैट के माध्यम से आप, आप मतलब कि ऑनलाइन किसी को क्या कर रहे हैं, आप चोट पहुंचा रहे हैं, ठीक है, उसे ही साइबर बुलिंग कहते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न था देखिए, मानवाधिकार शिक्षा के कोई दो उद्देश्य बताइए। क्या दोस्तों, मानवाधिकार शिक्षा के कोई दो उद्देश्य बताइए। तो आप लिख सकते थे देखिए मानवाधिकार से मतलब कि उद्देश्य क्या है, मानवाधिकार शिक्षा का मतलब क्या है कि भाई लोगों को क्या हो, सुख शांति मिले, ठीक है, उनके व्यक्तित्व का विकास हो, बौद्धिक विकास हो, मानसिक विकास हो, नैतिक विकास हो, शारीरिक विकास हो, इस तरीके से आप इसको लिख सकते थे। अगला था चरित्र निर्माण करने वाले किन्हीं दो कारकों का <coughs> चरित्र निर्माण करने वाले किन्हीं दो कारकों का उल्लेख कीजिए। तो उम्मीद है कि आप लोगों ने लिख लिया होगा कि भाई व्यक्ति में क्या होना चाहिए, भाई चरित्र निर्माण कर किन्हीं दो कारकों, पहला चीज़ व्यक्ति में विनम्रता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा आवश्यक है, और व्यक्ति क्या हो, मृदुभाषी हो, ठीक है, और चरित्र निर्माण करने में सबसे ज़्यादा भूमिका माता-पिता की होती है, ये भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न लघुत्तरी था। अब प्रश्न था देखिए, व्यवहारवाद की अवधारणा स्पष्ट करिए। तो व्यवहारवाद क्या बोल सकते हैं दोस्तों, मनोविज्ञान आ, मतलब कि केवल तभी सच्ची वैज्ञानिकता का वाहक हो सकता है जब अपने अध्ययन का आधार व्यक्ति की मांसपेशियां, ग्रंथि मूलक अनुक्रियाओं को बनाए। आप लिख सकते थे नॉर्मली, इसमें कुछ वैसा तो होना नहीं था दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर तेरह था, मीडिया और हिंसा में क्या संबंध है दोस्तों? तो आप सभी जानते हैं दोस्तों कि मीडिया में जब हम कोई चीज़ देखते हैं, मार काट की चीज़ें, वो चीज़ें दिखाई जाती हैं, तो उससे अंदर हमारे के अंदर क्या होता है, क्रोध पैदा होता है। मतलब उस तरीके एक पूरक है दोस्तों, मीडिया जो चाहे वो करवा सकता है दोस्तों। इसको आप लिख सकते थे। व्यक्तित्व की पांच विशेषताएं लिखिए। तो व्यक्तित्व की पांच विशेषताएं क्या हो सकती है भाई? पहला चीज़, व्यक्ति क्या हो, हंसमुख हो। व्यक्ति क्या हो, हंसमुख होना चाहिए और आत्मविश्वासी होना चाहिए। क्या हो, आत्मविश्वासी हो, उत्साही हो, ये सभी उसके हैं। या व्यक्ति के अंदर सजीवता हो, उदारता हो, ईमानदारी हो, सहयोगिता हो, दयालुता हो, ये व्यक्तित्व की क्या है, विशेषताएं हैं। अगला चीज़ें क्या है दोस्तों, मीडिया का महत्व स्पष्ट कीजिए। यही है ना कि मीडिया के महत्व के बारे में बताइए दोस्तों। तो मीडिया का दोस्तों आज के जीवन में बहुत ज़्यादा सहयोग है दोस्तों, क्योंकि मीडिया अपनी भूमिका द्वारा दोस्तों समाज में शांति, सौहार्द, अब लिख सकते थे ना कि तो मीडिया क्या है, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। बड़े बड़े लोगों को, नेता को क्या करता है, सिर झुकाने के लिए मजबूर कर देता है। और लेकिन अगर मीडिया अगर अपनी भूमिका द्वारा क्या कर सकता है, शांति, सौहार्द, समरसता, सौजन्य की भावना क्या कर सकता है, विकसित कर सकता है। अगला आपका था दोस्तों कि नीति मीमांसा के प्रमुख सिद्धांत बताइए। क्या दोस्तों, नीति मीमांसा। तो देखिए <coughs> तो बोल सकते हैं दोस्तों नीति मीमांसा मतलब ये बोल सकते हैं दोस्तों आ, कि वैश्वीकरण दुनिया को सभी देशों के वैश्विक अर्थव्यवस्था से क्या करता है, जोड़ता है। और इसके परिणाम जो स्वरूप होता है, पूंजी, उत्पाद, सूचनाएं क्या होती हैं, सभी रूप से क्या होती हैं, स्वतंत्र होती हैं। और यही आप लोगों का क्या है, नीति मीमांसा है दोस्तों। इस तरीके से लिख सकते हैं, या फिर नॉर्मली आप इस तरीके से कह सकते थे दोस्तों <coughs> कि नीति मीमांसा मतलब दोस्तों किसी विषय पर गहराई से किया गया जो विचार विमर्श है उसी को आप क्या कह सकते हैं, मीमांसा कहते हैं दोस्तों। मतलब नीति मीमांसा आप बोल सकते हैं दोस्तों कि किसी विषय पर गहराई से, गहराई से विचार विमर्श करना, विचार विमर्श क्या होता है, मीमांसा कहलाता है दोस्तों। इस तरीके से आप लिख सकते थे।
अगला प्रश्न आपका था, देखिए वैश्वीकरण की आवश्यकता एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। तो हम बोल सकते हैं दोस्तों वैश्वीकरण की आवश्यकता एवं महत्व पर प्रकाश डालना था तो बोल सकते हैं दोस्तों वैश्वीकरण दुनिया के सभी देशों के वैश्विक अर्थव्यवस्था से क्या करता है, जोड़ता है। वैश्वीकरण क्या होता है कि दुनिया के सभी देशों के वैश्विक अर्थव्यवस्था से क्या करता है, जोड़ता है। और इसी के परिणाम स्वरूप पूंजी, उत्पाद तथा सूचनाएं, इन सब क्या होता है, ये स्वतंत्र रूप से हो जाते हैं। अगला है समाजीकरण के प्रमुख अभिकरण बताइए। तो समाजीकरण के प्रमुख अभिकरण क्या हो सकता है, देखिए सबसे पहला चीज व्यक्ति होगा, उप अभिकरण पूछ रहा है, व्यक्ति हो जाएगा, समूह हो जाएगा, संस्थाएं हो जाएगा, संस्थाएं सामाजिक अभिकरण के क्या हैं के लिए सामाजिक स्थिति का यही सब क्या करते हैं, मिलकर के सृजन करते हैं। और इन्हीं अभिकरणों के माध्यम से दोस्तों हम अपनी संस्कृति के मूल्यों और मानदंडों को सीखते और संस्थापित करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हमने आप लोगों के सभी प्रश्नों का सल्यूशन दे दिया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए होगा तो सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल Topper's Academy को, ठीक है। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और दोस्तों शेयर ज़रूर करिएगा। हमें उम्मीद है कि आप सभी इतना तो कर ही देते होंगे बिना कहे दोस्तों, क्योंकि ये कहना थोड़ा सा ठीक नहीं लगता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।